दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। डेली करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 8 जुलाई की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। डेली करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों, आज का हमारा रिवीजन का क्वेश्चन है, भारत के बाहर पहले आईआईटी परिसर की स्थापना किस देश में की जाएगी? इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। पीएम मोदी ने किस राज्य में wild life friendly highway project का उद्घाटन किया है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, पहले क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, छत्तीसगढ़ में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों, दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा जस्टिस एपी शाही, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा। दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। तीसरा क्वेश्चन है, एनसीसी ने कैंडिडेट कैंडिडेटों के बैंक खाते खोलने के लिए किस बैंक के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? दोस्तों, तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर है, भारतीय रिजर्व बैंक ने किसे नए कार्यकारी निर्देशक के तौर पर नियुक्त किया है? क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर क्या रहेगा दोस्तों? बिल्कुल सही है, पी वासुदेवन, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा A right answer. Question number four का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, F I H hockey pro league 2022-23 season का चैंपियन कौन बना है? दोस्तों, पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? नीदरलैंड, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा। पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। प्यारे दोस्तों, अभी हमारी नई करंट अफेयर की PDF लॉन्च हो चुकी है, जिसमें 1600 से ज़्यादा क्वेश्चन आंसर्स हैं। ये पूरे छः महीने की PDF का पूरा निचोड़ है, जिसमें जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून बिल्कुल अलग-अलग करके बताए गए हैं। तो इस PDF को अभी आप मात्र पचास रुपये में परचेज कर सकते हैं। वैसे इस PDF का प्राइस हंड्रेड रुपीज़ रखा गया था, और ये PDF का जो ऑफ़र है दोस्तों बहुत ही लिमिटेड समय के लिए है।
इस PDF को लेने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। या फिर अगर आप व्हाट्सअप पर लेना चाहते हैं तो ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर मैसेज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ये हमें भेज देना, आपको PDF वहाँ पर भी मिल जाएगी। और Only Top Study App अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि यहाँ से आप Daily Current Affairs PDF ले पाएंगे। छठा क्वेश्चन है दोस्तों, भारत ने इलेक्टोरल कॉरपोरेशन के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो छठे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों पनामा, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा छठे क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। सातवां क्वेश्चन है, उबिनास ज्वालामुखी किस देश में है जिसके चलते वहां आपातकाल की घोषणा की गई है? तो सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? पेरू हो जाएगा दोस्तों सही आंसर, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एट है, हाल ही में जारी की गई आईसीसी टेस्ट रैंकिंग के अनुसार सर्वश्रेष्ठ बॉलर कौन है? आठवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? आर अश्विन, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा आठवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, हाल ही में जेंस स्टोल्टेनबर्ग को किस संगठन का पुनः महासचिव नियुक्त किया गया है? तो नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? तो ये दोबारा से महासचिव नियुक्त हुए हैं दोस्तों नाटो के, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। दसवां क्वेश्चन है, ए I F F यानी कि ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन द्वारा A I F F women player of the year का पुरस्कार किसे प्रदान किया जाएगा? तो दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? और मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग इस सेशन को रेगुलर देखते हैं, ये करंट अफेयर की वीडियो रेगुलर देखते हैं, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें, अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में भी शेयर कर सकते हैं, ताकि ये छोटी सी जो वीडियो है हमारी करंट अफेयर की, ये ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंच सके। और ये बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होती है, इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं दोस्तों, ठीक है। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है मेरी, सभी बच्चों को शेयर करिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मनीषा कल्याण, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा पहले क्वेश्चन का सही उत्तर, सॉरी दसवें क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन आता है ग्यारहवां, जिमैक्स 2023 समुद्री अभ्यास भारत और किस देश के मध्य आयोजित किया जा रहा है? तो ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? भारत और किस देश के बीच में किया जा रहा है? राइट आंसर इज जापान, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। <clears throat> क्वेश्चन नंबर बारह है, हाल ही में किसने थ्रेड्स नाम से एक नया सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है?
तो बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? थ्रेड्स नाम से एक नया सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है मेटा के द्वारा, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा बारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत बीमा की राशि दोगुनी कर दी है? तो तेरहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर है दोस्तों, राइट आंसर इज गुजरात ने, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा तेरहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है भाई। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, हाल ही में किस देश के उपराष्ट्रपति ने भारतीय सहायता से निर्मित धर्मशाला का उद्घाटन किया है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर है दोस्तों, यहाँ पर सही आंसर है नेपाल, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, हाल ही में किसने मानसिक संकट से जूझ रहे लोगों के लिए पहला चैटबॉट शुरू किया है? तो पंद्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों जम्मू कश्मीर ने, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा पंद्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, हाल ही में पिरामल फाइनेंस ने कहाँ पहली महिला शाखा खोली है? सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों कोची में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का सही उत्तर, ये भी याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, हाल ही में भारत में सबसे अधिक सूक्ष्म आधार सॉरी उधार लेने वाला राज्य कौन सा बना है? दोस्तों सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिहार, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन है, हाल ही में किसे आईसीएआर की अनुसंधान सलाहकार समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो अट्ठारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, नीरजा प्रभाकर, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, हाल ही में भारत ने किस देश को स्टार्टअप ट्वेंटी की आ, मसाल सौंपी है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ब्राज़ील को, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा उन्नीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। बीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में गूगल ने किसे भारत नीति प्रमुख के रूप में नियुक्त किया है? बीसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा श्रीनिवास रेड्डी को, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है।
तो ये तो थे हमारे 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स। अब बात कर लेते हैं आज के होमवर्क के बारे में। आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, हाल ही में किसने ब्रिटिश राष्ट्रीय पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार जीता है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे और जिसका सही उत्तर रहेगा वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, किस विटामिन को हार्मोन कहते हैं? इसके लिए पाँच सेकंड का समय है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। दोस्तों किस विटामिन को हार्मोन कहते हैं? तो विटामिन डी को हार्मोन कहते हैं। तो राइट आंसर डी हो जाएगा क्वेश्चन ऑफ द डे के आंसर का। कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, पलनार योजना का संबंध किस राज्य से है? तो राइट आंसर सी हो जाएगा दोस्तों, यानी कि राजस्थान से। तो ये भी आपको याद रखना है। Only Top Study App को डाउनलोड नहीं किया तो फटाफट डाउनलोड करिए, फाइव स्टार की रेटिंग करिए, यहाँ से Daily Current Affairs की PDF को आप डाउनलोड कर पाएंगे। प्यारे दोस्तों, अर्धवार्षिक यानी कि सिक्स मंथ की जो हमारी करंट अफेयर है, अगर आप लोग चाहे किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं और आपको करंट अफेयर कंप्लीट पढ़नी है छः महीनों की, तो ये PDF आपके लिए है। इस PDF में सब कुछ दिया गया है और मंथली दिया गया है, यानी कि जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून तक सब कुछ इसमें अवेलेबल है और बिल्कुल पेज वाइज दिया गया है आपको, अलग-अलग, यानी कि जनवरी के अलग पचास पेज होंगे, ठीक है, फरवरी के अलग पचास पेज होंगे, इस प्रकार से। तो आप इस PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप लोग PDF ले सकते हैं। या फिर आपको हमें इस व्हाट्सअप नंबर पे, जो नीचे की साइड ये लिखा हुआ है ना, eight double zero six zero one double six two six, इस व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करना है। इसको नोट कर लीजिए और इस पे मैसेज करना है कि सर सिक्स मंथ की करंट अफेयर लेनी है, या तो ये मैसेज करिएगा। अगर आपको सिक्स थाउजेंड वाली PDF लेनी है तो देखिए मैं आपको डिफरेंस बता देता हूँ। सिक्स थाउजेंड क्वेश्चन आंसर्स की, जिसमें आपको सब कुछ मिल जाता है, history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, वो तो मिलेगी आपको डेढ़ सौ रुपये में। और अगर आपको केवल केवल करंट अफेयर चाहिए, ये मिलेगी पचास रुपये में। ये आपका डिसीजन है कौन सा बेस्ट आपके लिए रहेगा। आप हमें व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करके बता सकते हैं। कुछ और डिटेल पूछनी है तो वो भी पूछ सकते हैं। चलिए तो फिर मिलते हैं कल की क्लास में। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखें अपना, बाय बाय।